हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। मेरे टेबल पे कुछ कचरा आपको नजर आ रहा होगा, प्लीज़ don't mind. यहाँ पे कचरा जो है आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें समझाने के लिए है और वीडियो की क्वालिटी थोड़ी कम आपको लग रही होगी क्योंकि अपना सोनी का महंगा वाला जो कैमरा है मैंने वो गलती से तोड़ दिया है कल परसों में, तो वो जो है रिपेयरिंग को गया हुआ है, पता नहीं उसका कितना बड़ा फटका मुझे लगने वाला है। लेकिन यहाँ पे जो वीडियो है दोस्तों आज की वो बड़ी काम की है। ये है MFI केबल्स के ऊपर। MFI क्या है, MFI केबल्स क्या है, MFI केबल्स आपको कौन से लेने चाहिए, कौन से अवॉइड करने चाहिए, क्यों लेना चाहिए, क्यों नॉन MFI केबल्स नहीं लेना चाहिए और बेस्ट MFI केबल्स जो है एक बजट प्राइस में कौन से हो सकते हैं और ऐसे कौन से केबल्स हैं जो Amazon पे बिक रहे हैं जो आपको अवॉइड करना चाहिए कंप्लीटली। ये सारी बातें जो है आपको आज के इस वीडियो में समझाने वाला। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ज़रूर इसको ठीक से आप देखिए। सबसे पहली बात दोस्तों, ये MFI होता क्या है। देखिए दोस्तों, ये आपके जो आईफोन्स है ये काफ़ी महंगा प्रोडक्ट है और इस महंगे प्रोडक्ट को अच्छे से काम करता रखने के लिए आपको इसके साथ जो भी प्रोडक्ट्स है, जो एक्सेसरीज यूज़ करनी है वो एकदम टॉप क्वालिटी की यूज़ करनी है। अब यहाँ पे ये केबल्स जो होते हैं MFI केबल्स या थर्ड पार्टी केबल्स जो होते हैं जो मार्केट में मिलते हैं, उसकी नौबत क्यों आती है हमको लेने की, क्योंकि एप्पल जो है बहुत ही घटिया क्वालिटी का केबल अपने आईफोन्स के साथ प्रोवाइड करता है। बहुत ही घटिया डिज़ाइन है एप्पल का जो कि ईजिली टूट जाता है और ज़्यादा टाइम तक काम नहीं करता। आपका iPhone जो है काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग डिवाइस है, लेकिन एप्पल का जो केबल साथ में आता है वो उतना लॉन्ग लास्टिंग नहीं है। तो अब करे तो करे क्या दोस्तों, तो यहाँ पे आ जाते हैं MFI केबल्स। अब ये MFI होता क्या है? MFI का फुल फॉर्म होता है मेड फॉर iPhone. ये एप्पल का खुद का एक प्रोग्राम है, मेड फॉर iPhone ही नहीं मेड फॉर आईपैड भी जो है इसको कहा जाता है। अब ये MFI जो होता है इसके अंदर एप्पल अपनी तरफ से लाइसेंस करता है मैन्युफैक्चरर्स को उनका डिज़ाइन अप्रूव करके, उनका प्रोडक्ट अप्रूव करके कि ये iPhone के साथ जो है कंपैटिबल है, iPhone के साथ यूज़ करने में 100% सेफ है, जितना सेफ है एप्पल के अपने खुद के केबल्स। तो ये सिर्फ MFI जो है केबल्स नहीं होते, बहुत सारे प्रोडक्ट्स होते हैं, बहुत सारे एक्सेसरीज होते हैं, लेकिन हम यहाँ पे MFI lightning cables की बात कर रहे हैं इस वीडियो के अंदर। तो MFI केबल्स के अंदर होता है ऐसा है दोस्तों कि मैन्युफैक्चरर जो होता है इन केबल का, वो एक केबल को बनाता है, एप्पल के पास भेजता है सर्टिफिकेशन के लिए। अगर वो सर्टिफाई कर देता है एप्पल, तो एप्पल जो है एक जगह पे उसको लिस्ट भी करके रखता है, जहां पे मैं बताऊंगा आपको किस तरीके से आप उसको चेक कर सकते हैं और साथ ही साथ जो है ये आपके iPhone के साथ यूज़ करने में कंप्लीटली सेफ हो जाते हैं। अब नॉन MFI केबल्स भी मार्केट में बहुत सारे हैं और काफ़ी सस्ते में आपको मिल जाते हैं, क्योंकि एप्पल जो है इन MFI केबल मैन्युफैक्चरर से अच्छी खासी फीस भी डिमांड करता है। हर केबल जो बिकती है उस पर एप्पल का भी पैसा रहता है, लेकिन ये पैसा लेने के बावजूद ये जो MFI केबल्स होते हैं ये एप्पल के खुद के केबल से आधे से भी कम कीमत के होते हैं। तो यहाँ पे डेफिनेटली सेंस बनता है, क्योंकि एक बार ही आप केबल ले लेंगे तो आपके iPhone का जितने साल का यूजेज है उतने साल ये केबल सर्वाइव कर लेते हैं, क्योंकि काफी वेल बिल्ड होते हैं ये केबल्स। और नॉन MFI केबल्स जो बहुत ही सस्ते में मिलते हैं, मे बी 100, 200, 300 में आपको इजीली मिल जाते हैं, कभी कभी 500 में मिल जाते हैं। वो केबल्स के अंदर प्रॉब्लम ये होती है कि आपके iPhone में थोड़े दिन तो अच्छे से काम करते हैं, लेकिन उसके बाद जो है डिवाइस नॉट सपोर्टेड का प्रॉब्लम आ जाता है। चार्जिंग जो है कभी-कभी एक साइड से होती है, दूसरे साइड से नहीं होती, और कभी-कभी जो है आपका iPhone गर्म भी होता है इन केबल्स की वजह से। डेटा ट्रांसफर में भी इन केबल्स से प्रॉब्लम आता है दोस्तों। जब कभी आप अपने iPhone को रिस्टोर वगैरह कर रहे हो या सॉफ्टवेयर अपडेट कर रहे हो मैक के थ्रू या विंडोज के थ्रू, उस टाइम पे आपका कनेक्शन लॉस होके आपका डिवाइस ब्रिक भी हो सकता है। और ये नॉन MFi केबल जो है दोस्तों, ये फिजिकली भी आपके iPhone को परमानेंट डैमेज कर सकते हैं। आपके iPhone में जो Lightning पोर्ट होता है उसके अंदर भी कनेक्टर्स होते हैं जो कि इन नॉन MFi केबल्स के जरिए से डैमेज हो सकते हैं, स्क्रैच हो सकते हैं, जिसमें आपके iPhone में भी आगे जाके प्रॉब्लम आ सकती है। तो थोड़ा पैसा बचाने के चक्कर में जो है महंगा सौदा मत कर बैठना। तो ये तो हो गई दोस्तों MFI और नॉन MFI केबल्स की बात। अब यहाँ पे MFI केबल्स यूज करने के काफी सारे फायदे हैं। जो नुकसान आपको नॉन MFI में मिलता है वो यहाँ पे देखने नहीं मिलता। ऊपर से यहाँ पे जो ऑप्टिमम फास्ट चार्जिंग है 20 वाट की, जो iPhone हमारे सपोर्ट करते हैं आजकल, वो आपको यहाँ पे मिल जाती है। और साथ ही साथ जो डेटा ट्रांसफर स्पीड है वो भी जो मैक्सिमम का iPhone सपोर्ट करता है वो भी आपको मिल जाती है। अब यहाँ पे इतने सारे पॉइंट्स हमने दोस्तों कवर कर लिए, लेकिन यहाँ पे हमको कैसे पता चलेगा कि जो केबल मैं आपको बता रहा हूँ या जो केबल Amazon पे लिस्टेड है, फ्लिपकार्ट पे लिस्टेड है, या जहां कहीं भी आपको मिल रहा है वो केबल MFI सर्टिफाइड है कि नहीं? क्योंकि ऐसे तो कोई भी केबल मैन्युफैक्चरर अपने बॉक्स के ऊपर लिख देगा कि MFI सर्टिफाइड है, लेकिन आपको कैसे पता चलेगा कि वो सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है? तो इसका तरीका है उसको चेक करना। तो चेक करने के लिए दोस्तों एक वेबसाइट है, एप्पल का खुद का वेबसाइट है, MFI का वेबसाइट है, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से जाके आप अपने जो केबल आप लेना चाहते हैं उसका मॉडल नंबर वगैरह डाल के चेक कर सकते हैं। तो आइए आपको एक डेमोन्स्ट्रेशन दे देता हूं। तो ये जो वेबसाइट है दोस्तों आपके सामने नजर आ रही है, इसमें साफ तौर पर लिखा है MFI licensed accessories, और यहाँ पे आपको लिस्ट मिल जाती है कंप्लीटली, जहाँ पे आप चेक कर सकते हैं मॉडल, ब्रांड नेम और UPC EAN code डाल के कि ये जो एक्सेसरी है ये MFI सर्टिफाइड है कि नहीं। तो यहाँ पे हम एक मॉडल नंबर डाल के देखते हैं। यहाँ पे अलग अलग केबल्स है मेरे पास, तो एक Zebronics का जो केबल है इस पे सामने ही मॉडल नंबर लिखा हुआ है, तो इसको ही चलिए चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक मॉडल नंबर है इसका Z E B dash C L one thousand M, और ये मैं मॉडल नंबर डाल के यहाँ पे सर्च करता हूँ तो यहाँ पे देखते हैं तो ये केबल जो है यहाँ पे MFI सर्टिफाइड है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके अलग अलग कोड्स भी है जो अलग अलग इन्होंने बनाए होंगे इसके वेरिएंट्स, और ये सारे केबल जो है ये MFI सर्टिफाइड है। इस तरीके से आप दूसरे ब्रांड के केबल्स और मॉडल नंबर के हिसाब से भी इन केबल्स को सर्च कर सकते हैं। अब दोस्तों हो गए आप स्मार्ट, अभी आपको कोई भी चूना नहीं लगा सकता, कोई भी जो है ऐसा केबल प्रमोट भी नहीं कर सकता, ना ही आपको कोई बेच सकता है जो MFI सर्टिफाइड नहीं है और उसके ऊपर सिर्फ जो है MFI certification लिखा हुआ है। वैसे तो एप्पल इन पे एक्शन ले लेता है, लेकिन छोटे मोटे मैन्युफैक्चरर्स होते हैं जिनका आगे पीछे कुछ नहीं होता, तो वो तो ऐसे चीजें जो है आराम से छाप सकते हैं। अब यहाँ पे ऐसे कुछ केबल्स है दोस्तों जो कि आपको नहीं लेना चाहिए, क्योंकि मैंने पर्सनली ट्राई किया। सबसे पहली केबल जो आपको बिल्कुल भी नहीं लेनी चाहिए वो है एप्पल की ओरिजिनल Lightning केबल। ये केबल आपको नहीं लेनी चाहिए क्योंकि ये केबल बिल्कुल भी वैल्यू फॉर मनी नहीं है, इसका प्राइस काफी ज्यादा है, इन केबल से डबल प्राइस है और इसकी क्वालिटी जो है काफी खराब है। तो ये केबल को साइड में फेंक देते दोस्तों। अब बचे बाकी के केबल्स जिनको मैंने ट्राई किया लॉन्ग टर्म के लिए। तो यहाँ पे जो केबल आपको नहीं लेना चाहिए इन केबल्स में से वो है फ्यूल को करके कंपनी का केबल। ये एक इंडियन कंपनी है तो मुझे भी अच्छा लगा कि चलो इसका केबल मंगा लेते हैं, लेकिन इसका केबल जो है फास्ट चार्ज नहीं कर पा रहा था मेरे iPhone को। तो यहाँ पे डेफिनेटली ये MFI है, लेकिन आपको ये केबल जो है परचेज नहीं करना चाहिए। और ये केबल मैंने भी जो है चेक करने के बाद Amazon को रिटर्न कर दिया क्योंकि मुझे इसका परफॉर्मेंस एडिक्वेट नहीं लगा। तो अब जो केबल्स मेरे सामने है दोस्तों, ये चार केबल्स है जिनसे मैं काफी ज्यादा खुश हूँ। और ये वीडियो किसी ने भी स्पॉन्सर नहीं किया है, इसलिए यहाँ पे चार केबल्स है, वरना एक ही केबल मैन्युफैक्चरर का केबल शायद होता। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहला केबल जो है वो है Amazon Basics का केबल। ये Amazon Basics का केबल जो है थ्री फीट वाला केबल है, व्हाइट कलर में मेरे पास है, ये ब्लैक में भी आता है, मे बी ग्रे में भी आता है। ये एक जो है काफ़ी अच्छा और मजबूत केबल है। ये नाइलॉन ब्रेडेड तो नहीं है लेकिन काफ़ी टफ है इसकी बिल्ड क्वालिटी, और ये काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है और काफ़ी लॉन्ग टर्म से मैंने यूज़ किया। इसका कलर भी आप देख सकते हैं, व्हाइट से जो है थोड़ा पीला हो गया है, लेकिन केबल एकदम मस्त तरीके से चल रहा है। ये केबल भी दोस्तों आपको हज़ार के अंदर ही मिल जाएगा, तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप जो करंट प्राइस है वो चेक कर सकते हैं, Amazon पे प्राइस फ्लक्चुएट होते रहता है। अगले जो केबल है दोस्तों जो मुझे काफी पसंद आए वो है Zebronics के केबल। Zebronics का केबल जिसका भी हमने मॉडल नंबर चेक किया था, ये भी केबल जो है काफी अच्छी है। इसके अंदर आपको कलर्स भी मिल जाते हैं, ब्लैक कलर, रेड कलर, ये दो कलर्स मेरे पास है अभी। और जो ये केबल है इसकी भी बिल्ड क्वालिटी जो है आपको Amazon Basics के केबल से काफी सिमिलर लगेगी। ये भी नायलॉन ब्रेडेड नहीं है लेकिन काफी टफ केबल है। जैसे Amazon Basics का केबल लॉन्ग टर्म पे चल गया, ये केबल भी आपको लॉन्ग टर्म पे चलेगा और अच्छी सर्विस ये केबल भी आपको देगा। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसका प्राइसिंग जो करंट है वो वहीं से आपको मिल जाएगा देखने के लिए। तीसरा जो केबल है दोस्तों वो है ESR का चार्जिंग केबल। अब ESR का जो चार्जिंग केबल है ये आप सिंगल नहीं खरीद सकते, थ्री फीट वाला इसके अंदर टू का पैक आता है वो आप ले सकते हो, लेकिन टू का पैक लेंगे तो एक केबल जो है आपको हज़ार के अंदर ही पड़ जाता है, सात सौ आठ सौ रुपए के करीब पड़ जाता है। और ये भी काफी अच्छे क्वालिटी का केबल है और यहाँ पे ये केबल जो है ये नाइलॉन ब्रेडेड है, तो थोड़ा यहाँ पे टफनेस जो है बढ़ जाती है। तो ये भी एक काफी अच्छा केबल है, अच्छे क्वालिटी केबल है। वैसे वो जो Amazon Basics का और Zebronics का केबल है वो भी जो है काफी अच्छी क्वालिटी केबल है, आपको उसमें भी कोई शिकायत नहीं आनी चाहिए। और अगला जो केबल है दोस्तों, ये भी केबल मुझे बहुत ज्यादा पसंद है। ये बोट कंपनी का केबल है, ये भी MFI certified है और ये भी जो है नाइलॉन ब्रेडेड है और इसकी ब्रेडिंग जो है ये काफ़ी ज़्यादा टफ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसकी ब्रेडिंग जो है काफ़ी मजबूत इन्होंने देखी रखी है और केबल का डिज़ाइन भी बहुत अच्छा है। तो ये केबल भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया और ये केबल की लेंथ भी जो है बाकी केबल से थोड़ी मामूली सी ज़्यादा है, लेकिन ये भी केबल फास्ट चार्जिंग आपको प्रोवाइड करेगा। इसके बाद दोस्तों एक छोटा सा केबल है, ये बहुत ही छोटा केबल है यहाँ पे मेरे हाथ में, ये भी ESR का केबल है। ये उतना सस्ता तो नहीं, हज़ार से ज़्यादा इसकी कीमत है, लेकिन ये केबल मेरे काफ़ी काम आ जाता है। ये भी केबल मैंने लेके रखा है क्योंकि कभी कभी जो है मैं अपने लैपटॉप से जब अपने iPhone को कनेक्ट करना चाहता हूँ, मे बी बैकअप बनाने के लिए, कुछ भी करने के लिए, तो अपने डेस्क पे जो क्लटर है उसको मिनिमाइज करने के लिए छोटा केबल रखना अच्छा होता है, क्योंकि उस टाइम पे आप सिर्फ अपने फ़ोन को यहाँ पे कनेक्ट करके रख देते हैं अपने लैपटॉप के पास, और छोटी केबल रहेगी तो उतना जो है क्लटर कम रहेगा, यहाँ वहाँ अटकेगा नहीं वो केबल। तो ये जितने केबल्स मैंने आपको बताया दोस्तों सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से इनका एग्जैक्ट प्राइसिंग आपको मिल जाएगा। ईच केबल का प्राइसिंग मैं जहाँ पे नहीं बोल सकता क्योंकि वीडियो बनाऊंगा अभी और रात में जो है प्राइसिंग चेंज हो जाएगा, सुबह फिर प्राइसिंग चेंज हो जाएगा। Amazon पर प्राइसिंग कंप्लीटली फ्लक्चुएटिंग है। एक और बात बताना चाहता हूं दोस्तों, हर केबल का जो मैन्युफैक्चरर है वो अलग अलग इन केबल्स पे warranty भी देता है। कोई छह महीने की देता है, कोई साल की देता है, कोई जो है दो साल की warranty भी देता है।
तो जो भी warranty रहेगी दोस्तों डिस्क्रिप्शन में जहाँ पे मैं केबल का लिंक दूंगा वहीं पे उसकी warranty भी दे दूंगा, आप जो है उसकी warranty क्रॉस चेक करके ले सकते हैं। जितने केबल्स आपको बताया दोस्तों, ये एक केबल है, कोई अमर रहने वाली चीज नहीं है जो रहती दुनिया तक जो है जिंदा रहेगी। ये भी आज नहीं तो कल कभी ना कभी खराब हो सकता है। मेरे आज तक नहीं खराब हुए, लेकिन हो सकता है आपका खराब हो जाए। तो अगर खराब हो जाएगा तो मुझे दोस्तों बुरा भला मत बोलना, आप इनके मैन्युफैक्चरर से कांटेक्ट करके उस केबल का रिप्लेसमेंट मंगा सकते हैं। warranty वो लोग दे रहे हैं, warranty मैं नहीं दे रहा आपको। तो ये थे दोस्तों मेरे कुछ फेवरेट MFI certified cable जो अपने आईपैड को चार्ज करने के लिए और अपने महंगे iPhone को चार्ज करने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और बहुत लोगों का बोलना यह भी है कि भाई सभी के पास जो है टाइप सी वाला जो पीडी चार्जर है वो नहीं है, रेगुलर पुराना वाला यूएसबी वाला चार्जर है। तो USB to Lightning वाले केबल्स जो है इन्हीं मैन्युफैक्चरर्स के या बेस्ट से बेस्ट जो केबल्स होंगे उनका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा दोस्तों। तो ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.